बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ब्रेक के बाद। आइए अब मुकाबला शुरू करते हैं। इन टॉप सिक्स उम्मीदवारों को रखते हैं जूरी की कसौटी पर, जिसकी शुरुआत हम करेंगे संबोधन राउंड से। संबोधन राउंड के नियम के मुताबिक हर एक उम्मीदवार तीन मिनट तक जनता को संबोधित करेंगे, जिसके लिए संबोधन के विषय हम आपको पहले ही बता चुके हैं। और अब एक बार फिर अपने दर्शकों को भी बता देते हैं कि इन उम्मीदवारों के संबोधन के दौरान इन बातों को ध्यान में रखना जरूरी है कि इनके हलके की समस्याएँ क्या हैं, इनके हलके और प्रदेश के लिए इनकी सोच क्या है, और इन्हें यह भी बताना होगा कि जनता आखिर इन्हें क्यों चुने। इसके अलावा आपके संबोधन की समय सीमा बताने के लिए जज साहब तीन वार्निंग देंगे आपको। पहली वार्निंग तब मिलेगी जब आपके संबोधन का एक मिनट बचा होगा। दूसरी वार्निंग बेल 30 सेकंड पर मिलेगी और फिर तीसरी वार्निंग बताएगी कि आपका वक्त अब खत्म हो चुका है। जज साहब, जरा इस राउंड के बाकी के नियम आप समझा दीजिए।
सभी प्रतिभागियों को बताना चाहूँगा कि हमारा ये शो राजनीति से हटकर है। आप किसी भी पार्टी में हैं, कोई भी आपका लीडर है, चैनल को और इस शो को उससे कोई लेना देना नहीं है। आप बाद में चुनाव लड़ते हैं, नहीं लड़ते हैं, इंडिपेंडेंट लड़ते हैं, किस पार्टी से लड़ते हैं, वो आपका फैसला है। इस शो का कोई लेना देना इस बात से नहीं है। आप अपने संबोधन के दौरान जो विषय आपको दिए गए हैं उन्हीं विषयों पर फोकस करें। तीन मिनट का आपको समय है, तीस अंक का ये राउंड होगा। जो विषय है उन तीनों विषयों को छूना है, आपको समस्याएँ बतानी है, अपना विजन बताना है। और अक्सर प्रतिभागी ये भूल जाते हैं कि जनता आपको क्यों चुने। आप तीनों जो प्रश्न आपको दिए गए हैं उन पर फोकस करेंगे तो जूरी साहिबान को अंक देने में आसानी होगी। इस बात का विशेष ध्यान रखें। मैं जूरी साहिबान से भी कहना चाहूँगा कि प्रतिभागियों के संबोधन की गुणवत्ता पर विशेष ख्याल रखें और जो विषय इनको दिए गए हैं, जो तीन पॉइंट्स दिए गए हैं, इन तीन पॉइंट्स के आधार पर इनको आप मार्किंग कीजिए। मैंने पहले आपको बताया था कि तीस अंकों का संबोधन राउंड होगा, पचास अंकों का सवाल जवाब होगा, बीस अंक का आपका व्यक्तित्व और नेतृत्व, इसके आधार पर आपको अंक मिले जाएंगे। सौ में से पचपन अंक लेने अनिवार्य हैं।
तो उम्मीद है कि आप सभी उम्मीदवार ये समझ गए होंगे कि आपको तीनों विषयों पर विशेष ध्यान देना है कि आपके संबोधन में हलके की समस्याएँ, आपका विजन और जनता आपको क्यों चुने, ये सब कुछ हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जज साहब।
बिल्कुल शुरू करते हैं और सबसे पहले हम शुरू करेंगे चंद्रभान गुप्ता जी से। तैयार हैं आप? आपका समय शुरू होता है अब।
आदरणीय साथियों, जिस क्षेत्र से मैं आता हूँ, पलवल विधानसभा क्षेत्र में, यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाएं हैं उनका बड़ा भारी अभाव है। सड़कें, सीवर, पानी की समस्या, इधर जन स्वास्थ्य की समस्या, शिक्षा क्षेत्र में भी हमारा क्षेत्र काफ़ी पिछड़ा हुआ है। इसके साथ ही जो कृषक वर्ग है वो पानी की समस्या से बड़ा ग्रस्त है। पानी का लेवल बड़ा नीचे जा रहा है। जो वहाँ रजवाए हैं उनकी सही ढंग पर सफाई नहीं होती। वो आगरे आगरा कनाल से अटैच है जो कि यूपी सरकार के तहत में आते हैं, परंतु उनकी देखभाल हरियाणा सरकार के अंडर में आती है। आज जो पानी, गलत पानी, उसमें गंदा पानी उसमें आ रहा है रजवाहों में, एक तो समय पर मिलता नहीं, दूसरा मिलता भी है तो वो टेल तक पहुंचता नहीं। तो इससे जो किसानों की समस्या है उसकी लागत ज़्यादा आती है, उसको ट्यूबवेल इत्यादि पर ज़्यादा बिजली का और डीजल का खर्च करके ज़्यादा लागत उसको लगानी पड़ती है और उसका प्रतिफल जो उसको फ़ायदा मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। तो यदि मुझे अवसर मिलता है तो ये जो मूलभूत समस्या है इंफ्रास्ट्रक्चर की, सही सड़कों की, सही सीवर व्यवस्था की, समय पर वाटर सप्लाई, समय पर बिजली की व्यवस्था और किसानों के लिए व्यवस्था। इसके अतिरिक्त जो हमारे यहाँ, क्योंकि एक ग्रामीण पृष्ठभूमि से है पलवल, उद्योगों की कमी है, उद्योग नहीं है। मैं ऐसा प्रयास करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग, उद्योगपति वहाँ आकर्षित हो, उससे उद्योग लगाए, जिससे कि वहाँ के हमारे जो बेरोज़गार नवयुवक हैं उनको अच्छी संख्या में रोज़गार के अवसर मिल सके। इसके साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में भी अभी अभी तक वहाँ केवल एक एस डी कॉलेज रहा था, अब नए कॉलेज खुले हैं, परंतु लॉ के हिसाब से और जो अन्य उच्च शिक्षाएं चल रही हैं उनके हिसाब से भी शिक्षा संस्थान वहाँ खोले जाए, मैं ये पूरा प्रयास करता रहूँगा। इसीलिए और इसके साथ ही बहुत सी समस्याएं हैं। जनता की जो पहुँच है पब्लिक तक, जनता की जो पहुँच सरकारी अफसरों तक, उसके लिए निदान नहीं मिलता, सरकारी कर्मचारी टरकाते रहते हैं उनको। मैं ये व्यवस्था करना चाहूँगा कि हर सरकारी अफसर जो पब्लिक डीलिंग से व्यस्त, पब्लिक डीलिंग से संबंध रखते हैं, वो पब्लिक को सही समय पर मिले और उनकी समस्या का समाधान करें। इसके साथ ही स्वास्थ्य में भी जो जनरल हॉस्पिटल है उसमें दवाइयों की और डॉक्टरों की समय पर नहीं बैठने की समस्या है, उसका भी निदान करने का मैं प्रयास करूंगा। मेरी और हर संभव ये प्रयास रहेगा कि जन समस्याओं से स्वयं को जोड़ता हुआ और जो बिना किसी बिना किसी स्वार्थ के जो सरकारी कर्मचारी हैं उन पे थोड़े प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए और जन समस्याओं का समाधान करूं।
आपका समय यहीं समाप्त होता है गुप्ता जी।
चलिए नेत्रपाल अधाना जी, अब आपकी बारी, तैयार हैं आप?
जी।
नेत्रपाल जी, संबोधन शुरू कीजिए।
हमारे पलवल में विकास से भी ज़्यादा एक बहुत ही अहम समस्या है दूसरे हलकों से हटके कि पलवल में भय और दबाव की राजनीति पिछले काफ़ी समय से की जा रही है। उससे हमारा पलवल क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा आहत है। आज विकास से भी ज़्यादा अगर बात आती है तो लोगों को अपने बचाव की आती है कि वहाँ जो लोग प्रतिनिधित्व करते आए हैं, जिनकी सत्ता में भागीदारी रही है, उनका फोकस रहा है कि वो भय और दबाव की राजनीति करें। अपने विरोधियों को झूठे सच्चे केसों में फंसाया जाता है, झूठे केसों में उन्हें दबाया जाता है और इस कारण से उन्हें अपने फेवर में लिया जाता है। मेरी सबसे पहले कोशिश रहेगी कि इस भय के वातावरण को ख़त्म करना, जो एक सबसे बड़ी मुझे ज़रूरत लगती है पलवल क्षेत्र में। दूसरी समस्या, हमारा एक खादर का क्षेत्र है, पंद्रह सोलह गांव वहाँ पे लगते हैं, वहाँ आज भी रोड्स नहीं है। वहाँ जाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वहाँ की रोडों की व्यवस्था करना, वहाँ शिक्षा का उचित साधन नहीं है। हमारा ये यूपी के साथ बॉर्डर के साथ ये लगता हुआ क्षेत्र है, तो वहाँ हमारे अधिकारी भी नहीं जा पाते, हमारे जनप्रतिनिधि नहीं जा पा रहे। तो मेरा फोकस रहेगा कि वहाँ ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था करना, रोड्स का देखना, वहाँ शिक्षा की क्या-क्या ज़रूरत है वो पूरी करना मेरा मुख्य रूप से वो रहेगा। वहाँ बेरोज़गारी की हालत है, पूरे पलवल क्षेत्र में बेरोज़गारी का आलम है, किसी भी प्रतिनिधि ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया। मेरी कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार वहाँ पे मिले, क्योंकि जो किसान वर्ग वहाँ पे है, किसी के अगर हिस्से में दो एकड़ ज़मीन आ रही है और उसके चार बेटे हैं तो आधा आधा एकड़ उनके हिस्से में आई, और इस तरह से उनके पास रहने के लिए भी आने वाले समय में जगह नहीं बचेगी। मेरी बहुत बड़ी समस्या, अगर ये नहीं सामने, अगर ये इसका सॉल्यूशन नहीं हुआ तो बहुत बड़ी समस्या आएगी, हमारे युवा वर्ग उस रास्ते से भटकेगा। तो मेरी कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार वहाँ उपलब्ध कराए जाए, चाहे लघु उद्योग लगा के और सरकारी नौकरियों में भागीदारी, प्राइवेट नौकरियों में उनकी भागीदारी। दूसरा एक बैसला क्षेत्र हमारा आता है, उसमें शिक्षा की रूरल एरिया है, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट की साधन नहीं है, वहाँ पे शिक्षा का एक हब बनना चाहिए। ज़्यादा भी नहीं तो कम से कम एक डिग्री कॉलेज वहाँ पे बने। वहाँ बीसी और एससी के लोग ज़्यादा रहते हैं, उनको ज़्यादा शिक्षा की ज़रूरत है। दूसरा, पलवल में सीवर व्यवस्था चरमराई हुई है, बहुत बड़ी समस्या है, हर जगह गंदगी का ढेर है। किसी जन, जो भी प्रतिनिधि हमारा रहा उसका कभी भी इस तरफ ध्यान नहीं गया। और भी बहुत सारी समस्याएं, जैसे कि हमारा जो सरकारी हॉस्पिटल है उसमें प्रॉपर सुविधाएं का न होना, सरकार की तरफ से पूरी सुविधाएं लेकिन नीचे लेवल पे जो लापरवाही हो रही है उनको दूर करना, शिक्षा जहां अपग्रेडेशन स्कूल हो सकते हैं उनको अपग्रेड करवाना, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। वहाँ खेल स्टेडियम बनाना, एक बहुत बड़ा नेशनल लेवल का स्टेडियम वहाँ बने, ताकि युवा वर्ग का एक फोकस रहे कि उन युवा वर्ग की।
नेत्रपाल जी, आपका समय समाप्त होता है।
चलिए, तो अब तक संबोधन राउंड में दो उम्मीदवारों को आप सुन चुके हैं, तीसरे उम्मीदवार की ओर बढ़ेंगे डॉक्टर शक्ति सिंह रावत जी। तैयार हैं आप?
मैं एक बार फिर दोहराना चाहूँगा कि जो विषय आपको दिए गए हैं उन पर फोकस ज़रूर करें।
तैयार हैं।
आप ज़रूर बताइए कि जनता आपको क्यों चुने। आप तैयार डॉक्टर साहब?
तैयार हैं जी।
संबोधन शुरू कीजिए।
देखिए, हमारे पलवल में ही नहीं, सभी जगह आज हरियाणा में, देश में सुरक्षा का बहुत बड़ा एक भय बना हुआ है। सुरक्षा के प्रति लोग चाहते हैं कि जो भी प्रतिनिधि जनता का आए वो कम से कम अपने क्षेत्र को सुरक्षा दिलवा सके, सुरक्षा दे सके, उनकी निगरानी में रह सके। क्षेत्र का किसान चाहता है कि उन्हें एक अच्छा उचित मुआवजा मिले, उचित मूल्य मिले। हर आदमी बुजुर्ग से लेके बच्चे तक बीमार ये चाहता है कि हमें सरकारी अस्पताल में अच्छी दवाइयाँ मिले, अच्छे डॉक्टर मिले, जिनका बहुत भारी अभाव आज की तिथि में चल रहा है। दूसरा ये है, प्रशासनिक स्तर पर एक जवाबदेही प्रशासन की नहीं है। सरकार ने या किसी जनप्रतिनिधि ने कभी नहीं सोचा एक एक जवाबदेही हमारे ऑफिसर्स की होनी चाहिए ताकि जनता को उचित न्याय मिल सके। अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं सबसे पहले लड़ाई लड़ूंगा अपनी माँ बहन बेटियों की, जिनकी सुरक्षा आज पूरे खतरे में है, जिनको सरेआम सड़कों पर लूट लिया जाता है, जिनको कहीं भी कोई कानून की व्यवस्था में हेल्प नहीं मिलती है। मैं बात करूंगा अपने बेरोजगार नौजवानों की, उनके लिए ऐसे साधन संपन्न करवाएं जिनसे हमारे बेरोजगार साथियों को, बच्चों को रोजगार मिल सके। मैं बात करूंगा स्वास्थ्य सेवाओं की। हमारे स्वास्थ्य के प्रति आज हॉस्पिटलों में डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, दवाइयाँ नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में डॉक्टरों ने लूट मचा रखी है। उन सब से छुटकारा पाने के लिए एक अच्छी व्यवस्था की ज़रूरत है हमारे अस्पतालों में। पूरी देख रेख सही होनी चाहिए, अच्छे डॉक्टर होने चाहिए और सभी को दवाइयाँ मिलनी चाहिए। मैं बात करूंगा किसानों की सब्सिडी की। किसानों की सब्सिडी छीन ली गई है। वो सब्सिडी जिससे किसान को एक सहारा मिलता था, आज खाद के भाव इतने आसमान पर चले गए हैं, किसान खेती की तरफ अपने रुझान को हटा रहा है। आज किसान भूखे मरने के कगार पर है, उसके बैंक के लोन नहीं पटाए जाते हैं, वो अपने बच्चों की फीस नहीं दे सकता है, उसके हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं। मैं बात करूंगा अपने उस सिस्टम की जिसमें सीवरेज, जिसमें रोड, जिसमें बिजली, इन पर संकट आया हुआ है, व्यवस्था खराब है। वो सभी चीज़ें प्रशासनिक स्तर पर जवाबदेही के अंदर आती हैं। अगर पक्ष विपक्ष निर्दलीय कोई भी उम्मीदवार हो, जो उम्मीदवार बन के आता है, जीत के आता है, उसका सबका फर्ज बनता है कि वो अपनी जनता की, अपने इलाके की लड़ाई लड़े और एक अच्छा सुशासन, एक अच्छी प्रतिक्रिया के तहत अपने लोगों की सेवा करे।
अभी है आधा मिनट आपके पास।
इसके अलावा सबसे बड़ी जो बात है वो ये है आज के युग में, जो मैं पहले भी दोहरा चुका हूँ, एक हमारी बहन बेटियों के लिए जो घरेलू हिंसा का काम आज चल रहा है, जो आज एक आपस में दूसरे समजातीय ना होकर के अंतरजातीय शादियाँ रचाई जा रही हैं, उन पर एक विवाद खड़ा हो जाता है। उसमें भी हमें समझना होगा, सोचना होगा अपने आज इस नए युग में।
डॉक्टर साहब, आपका समय ही समाप्त होता है।
Thank you.
चलिए डॉक्टर शक्ति सिंह के बाद अब नंबर आता है दीपक मंगला जी, आपका। आप तैयार हैं?
दीपक जी तैयार?
हाँ नमस्कार जी।
संबोधन शुरू कीजिए।
पलवल के अंदर आज जितनी समस्याएँ हो रही हैं, सबसे पहले मैं रोड्स के बारे में लूँगा। पलवल के अंदर रोड सारे टूटे हुए हैं। उन रोडों के साथ साथ बाबा आदम के ज़माने की पुलियाँ बनी हुई हैं। वो पुलियाँ बड़ी छोटी हैं। कहीं रोड बनने का अगर काम भी शुरू हुआ है तो वो पुलियाओं को उन सड़कों पर ठीक नहीं किया गया, उससे एक्सीडेंट इतने बढ़ गए हैं। मैं आपको पीछे ही, पीछे के चार महीने के अंदर के मैं बताऊँगा, कम से कम चार एक्सीडेंट दतीर वाले पुलिया के ऊपर हुए हैं। और उसके बावजूद जैसा कि खादर के क्षेत्र में सड़कें टूटी पड़ी है। और एक बात और हो रही है, पलवल जो पुराना जीटी रोड है, जो शहर, जो मेन शहर को जिस सड़क से जोड़ता है, वह खादर से पुराने पत्थर मंगा करके वो उस सड़क पर लगाए जा रहे हैं, बजाय जो पहले से ही सड़कें टूटी पड़ी थी उनको और टूटी सड़कों को, जैसे कहते हैं ना, बद से बदतर बनाने का काम हो रहा है, वो काम वहां पर हो रहा है। सड़कों के साथ साथ शहर की, शहर में भी जो सड़कों की जो और नालियों की जो आज हालत बन चुकी है वो बिल्कुल ख़राब और जर्जर बन चुकी है। एक बहुत बड़ी समस्या पलवल के अंदर है। पलवल के अंदर एक ऊंचाई वाला क्षेत्र आता है। मैं कहना चाहूँगा जो अंडरग्राउंड पाइपलाइन है वो गल चुकी है, उसको लेकर के पलवल के जो मकान हैं वो धड़ाधड़ फट रहे हैं, पानी लीकेज हो रहा है। ना किसी पर हमारे राजनीतिक दल ने उसकी ओर ध्यान दिया है, ना कोई उसके ऊपर कार्रवाई हो रही है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा हेल्थ के बारे में, हमारे जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं ना उनमें डॉक्टर हैं ना उनमें दवाइयां हैं। और पलवल के अंदर जो 100 बेड का हॉस्पिटल आज से 2 साल पहले बनके तैयार हो जाना चाहिए था, वो भी आज तक अधूरा पड़ा हुआ है। किसी भी राजनीतिक व्यक्ति या उसको लेकर के उसकी ओर ध्यान नहीं जा रहा है। एक बात और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, पलवल की कानून व्यवस्था बिल्कुल एकदम खराब हो चुकी है। वहाँ पर रंगदारी की घटनाएं बन रही हैं, हमारी बहन बेटी बाहर नहीं निकल पाती। इस तरीके से जो चल रहा है, मैं अपनी जो सोच रखता हूँ, मैं ये सोच रखता हूँ कि अगर मेरे को ईश्वर ने मौका दिया तो मैं सबसे पहले एक काम जो वहाँ पर वाटर लेवल जो पलवल का बहुत कम होता जा रहा है, गोछी ड्रेन में ठोकर लगने का स्टॉपर बोलते हैं, झाल बोलते हैं, वो काम जरूर वहाँ मैं करवाने का करूँगा ताकि हमारा वाटर का लेवल ऊपर आ सके। एक और भी मेरा इसमें कहना है, मैं जैसा कि मैं ये भी चाहूँगा कि मुझे क्यों चुना जाए, मैं पलवल के अंदर एक सकारात्मक, एक पॉजिटिवली राजनीति करना चाहता हूं, क्योंकि बनने के बाद कोई भी नेता होता है, जो आज पलवल में सबसे ज्यादा कमी है, बदले की भावनाओं से मुकदमे दर्ज कराए जा रहे हैं, सत्ता पक्ष के लोग कांग्रेस को हराने का बदला ले रहे हैं और विपक्ष के विधायक ये कहते हैं कि हम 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 पर सत्ता।
दीपक जी, आपका समय ही समाप्त होता है।
चलिए, तो संबोधन राउंड में abhitak आपने चार पुरुष उम्मीदवारों को सुना। टॉप सिक्स में आज हमारे साथ दो महिला उम्मीदवार भी हैं। अनीता भारद्वाज जी, अब आपका नंबर आता है, आप तैयार हैं? जज साहब।
अनीता जी, संबोधन शुरू कीजिए।
नमस्कार जी। यहाँ मैं अपना संबोधन इस चीज़ से शुरू करना चाहूँगी कि कहते हैं पलवल एक समस्याएँ अनेक। आज पलवल एक समस्याओं का भंडार बन के रह गया है, चाहे वो समस्याएँ किसी किसान की हो या फिर सुरक्षा को लेके हो या फिर शिक्षा को लेके हो या फिर स्वास्थ्य को लेके हो। अगर पब्लिक हमें मौका देती है, मुझे मौका देती है, तो मैं इन बुनियादी सुविधाओं को उनको मुहैया कराने का काम तन मन से करने का काम करूँगी। सबसे पहले तो महिलाओं को भयमुक्त वातावरण देना। आज महिलाओं की जो स्थिति हमारे समाज में हो चुकी है, इससे पहले शायद कभी नहीं हुई थी। आज चाहे वो पढ़ी लिखी महिला है या अनपढ़ महिला है, आज वो कहीं ना कहीं उसके मन में एक डर है कि हम घर से बाहर जाएँगे तो हमारा क्या होगा, या फिर हम सुरक्षित हैं या नहीं है। आज ना महिलाएँ घर पे सुरक्षित हैं ना बाहर सुरक्षित हैं। यदि मौका मिलता है तो मैं ऐसी कानून व्यवस्था बनाऊँगी कि महिलाएँ अपने आप को भयमुक्त वातावरण में अपने आप को परिपूर्ण एक अच्छी तरह से ऊपर उठने का प्रयास करते हुए अपना काम करें। दूसरा है बुनियादी सुरक्षा शिक्षा। जब तक हम पूरी तरह से अपने समाज को शिक्षित नहीं करेंगे तब तक हमारा समाज ना तो ऊपर उठ सकता है ना हमारा समाज तरक्की कर सकता है। आज जो शिक्षा की पद्धति हो चुकी है, जैसे ये अपना सेमेस्टर प्रणाली बना दी गई है या फिर बच्चों को लगातार पास करने का एक नियम बना दिया गया है, उससे ऐसा लगता है कि एक हम अनपढ़ बच्चों की फौज तैयार कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आज ऐसी कानून, ये शिक्षा प्रणाली ऐसी बना दी गई है कि आठवीं तक किसी भी बच्चे को हम फेल करने का कोई नियम नहीं है, चाहे वो बच्चा पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है। इस शिक्षा प्रणाली में पूरी तरह से सुधार करने का काम मैं तत्पर होकर करूँगी। दूसरा है किसानों की समस्या। किसान आज अपना गेहूँ बोता है, उसमें लागत लगाता है, मेहनत करता है, लागत लगाता है, उसे किसी प्रकार से मंडी तक ले जाता है। मंडी में भी उसका ये हाल होता है कि उसे कई कई दिनों तक वहाँ पड़े रहना पड़ता है, जहाँ उसे कोई बुनियादी सुविधा नहीं मिलती, ना कोई उसके ऊपर शेल्टर होता है कि जहाँ वो अपना आराम कर सके, रेस्ट कर सके, या अपनी फसल को बेचने के लिए उसे सही दाम नहीं मिलते। यदि एक आदमी या मैं आ, या आप कोई फैक्ट्री लगाते हैं, उसमें कोई चीज़ का उत्पादन करते हैं, तो उसका मूल्य आप तय करते हैं या फिर क्या बोलते हैं मालिक ही तय करता है। तो आज किसान अपनी वस्तु का मूल्य क्यों नहीं तय करता है? तो किसान की वस्तु का मूल्य सरकार क्यों तय कर रही है? उसे ना तो समय पर बिजली मिल रही है, ना समय पर खाद मिल रहा है, उसके बावजूद भी वो इन सारी समस्याओं को जूझते हुए, और एक मेरा कहने का अर्थ है कि आज सरकार ने जो कुछ उसे दे रखा है वो पर्याप्त नहीं है, वो अपर्याप्त है। यदि मुझे मौका मिलता है तो मैं।
अनीता जी, आपका समय ही समाप्त होता है।
सविता चौधरी जी, आप तैयार हैं?
हाँ जी।
सविता जी, संबोधन शुरू कीजिए। मैं आग्रह करूँगा फिर आप अंतिम प्रतिभागी हैं, जो पॉइंट्स दिए गए हैं उन पर फोकस कीजिए। आपका समय शुरू होता है अब।
मैं पलवल क्षेत्र में सबसे पहले अपने भाइयों को शिक्षा में आगे लाना चाहती हूँ, क्योंकि वो आज जो शिक्षा से पीछे गए हुए हैं, वो आजकल चोरियों में, डकैतियों में इनमें पड़ गए हैं। महिला हमारी सुरक्षा नहीं है। महिलाएँ वॉक के लिए जाती हैं, उनकी गले से चैन खींच ली जाती है। तो मैं सबसे पहले मेन पॉइंट महिलाओं की सुरक्षा करूँगी। अगर मुझे पब्लिक जनता, मेरी बहनें मुझे मौका देंगी तो। पॉइंट नंबर दूसरा, कन्या भ्रूण हत्या। कन्या भ्रूण हत्या क्योंकि महिलाएँ यूँ कराती हैं क्योंकि उन्हें घर में मान सम्मान या कुछ भी नहीं मिलता, इसलिए महिलाएँ कन्या भ्रूण हत्या कराती हैं या दहेज के ऊपर, दहेज के लिए लड़कियों को जला के मार देते हैं, उनके खिलाफ कोई ऑब्जेक्शन नहीं उठाता। अगर वो कंप्लेंट करती हैं तो पुलिस प्रशासन उनके पक्ष में नहीं बोलता। पॉइंट नंबर तीन, बड़े बूढ़े हैं हमारे जैसे कि, तो बच्चे उन्हें जिस टाइम पे जिस स्टेज पे वो पहुँच जाते हैं, हमें बड़े बूढ़े इनको हम इनकार कर देते हैं। उनके लिए सबसे पहले एक ऐसा आश्रम बनाना चाहूँगी ताकि वहाँ बुज़ुर्गों को मान सम्मान मिल सके, क्योंकि वो हमें आगे बढ़ाने वाले हैं, हमारे बुज़ुर्ग हैं तो उन्हें पूरा सम्मान मिलना चाहिए। पॉइंट नंबर तीन, उसके ऊपर जैसे कि सीवर लाइन है, महिलाएँ बहुत परेशान हैं क्योंकि पलवल में डेंगू की बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है फ़िलहाल, और जो लाइनें टूटी पड़ी हुई हैं, सीवर लाइनें नहीं हैं किसी भी कॉलोनी में, और सड़कें टूटी हुई हैं, तो इसलिए मैं सब मुझे मौका मिलेगा तो मैं सड़कों को करवाऊंगी और सीवर लाइनें करवाऊंगी, महिलाओं को सुरक्षा, उसके सुरक्षा में आगे लाऊंगी और महिलाओं को पूरा मान सम्मान दिलवाऊंगी। और जैसे कि हमारे किसान भाई हैं, अनाज बोते हैं तो उन्हें वो जो रेट मिलना चाहिए वो रेट नहीं मिलता, वो पाँच पाँच दिनों मंडियों में पड़े रहते हैं, फिर भी उनका अनाज वहाँ पड़ा पड़ा सड़ जाता है, उनको कोई कोई मूल्य नहीं है, उनको कोई नहीं पूछता। तो इसलिए उनका जो, उनकी जो लागत लगी हुई है वो मिलनी चाहिए। पानी की लाइट की प्रॉब्लम, मेन लाइट की प्रॉब्लम है, लाइट की सुविधा होनी चाहिए पलवल के अंदर। और हमारे जो बच्चे हैं उनको भी आगे निकालना चाहिए, खेल में भी, शिक्षा में भी, हर प्रकार से आगे लाना चाहिए। तो जो हमारी ये प्रॉब्लम है, हमारे जैसे कि डिलीवरी के टाइम लेडीज़ हॉस्पिटल में जाती हैं तो डॉक्टर हैं बोल देते हैं अंदर से, क्योंकि अभी हॉस्पिटल में दवाइयाँ नहीं हैं या ख़त्म हुई पड़ी हैं, तो उस उस तरीक़ा से महिलाओं को बाहर निकाल देते हैं, तो वो महिलाएँ बेचारी बाहर आ जाती हैं, तो उनके बाहर ही पेड़ों के नीचे डिलीवरी हो जाती है, उनकी कोई कदर नहीं है हॉस्पिटलों में। तो डॉक्टरों की लापरवाही है, डॉक्टर अच्छे से अच्छा होना चाहिए, शिक्षा के मामले में टीचर अच्छे होने चाहिए और एजुकेशन के मामले में सारे डिपार्टमेंट अच्छा होना चाहिए और हमारा जो पुलिस प्रशासन है ये है, सारा कुछ अच्छा होना चाहिए ताकि महिलाओं को भी सम्मान मिल सके और हमारे भाइयों को भी सम्मान मिल सके, हमारे बुजुर्गों को भी सम्मान मिल सके और हमारे बच्चों को भी सम्मान मिल सके। तो मैं तो अगर मुझे जनता ने मौका दिया तो सबसे पहले मैं समाज सेवा करूंगी और जो ये समस्याएं हैं इनको आगे लाके इनको ख़त्म करने का प्रयास करूंगी और पब्लिक के बीच में रहूंगी।
सविता जी, आपका समय ही समाप्त होता है।
चलो तो सविता जी के संबोधन के साथ ही संबोधन राउंड यहीं पर समाप्त हो, होता है। वक्त भी हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक से लौटने पर इन छह उम्मीदवारों को तैयार रहना होगा जूरी के सवालों का जवाब देने के लिए सवाल जवाब राउंड में।